JAI HIND दोस्तों, बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछते हैं कि सर इंग्लिश ग्रामर के कुछ मेन TOPICS हमें बता दीजिए जो कि हम कर लें कम मेहनत में, क्योंकि हमारे पास टाइम बहुत कम रहता है। और इनफैक्ट खासतौर पे ये प्रॉब्लम उन बच्चों के लिए आती है जो कि इंग्लिश मीडियम से पढ़ते हैं, वो हर एक चीज जानते हैं लेकिन ग्रामर का, क्योंकि ग्रामर उन्होंने सेवन्थ एट्थ क्लास में ही छोड़ दी होती है, तो आगे चल के ट्वेल्थ में अगर पूछा जाए कि उनको ग्रामर को वर्क करना है तो बड़ा मुश्किल पड़ जाता है उनके लिए। सिंस बोर्ड भी है और खासतौर पे सेल्फ स्टडी में बहुत दिक्कत आती है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये TOPICS हैं बस। आपको क्या करना है, verb, pronoun and noun, preposition, conjunction. अगर आप इन TOPICS को बढ़िया तरीके से कर लिया, जी हाँ, इन TOPICS को बहुत बढ़िया तरीके से कर लिया। फॉर एग्जाम्पल थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, वर्ब में मैं बात कर रहा हूं टेंसेस की, वर्ब में मैं बात करता हूं कंडीशनल सेंटेंसेस की, वर्ब में मैं बात करता हूं आपके सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की। बाकी प्रोनाउन नाउन है, प्रेपोजिशन है, कंजंक्शन। अगर इन टॉपिक को अगर आपने बढ़िया तरीके से कर लिया माय डियर स्टूडेंट, 75% मार्क्स आप बड़े इजीली गेन कर पाओगे ग्रामर में, बहुत ही आसानी से गेन कर पाओगे। ठीक है, इन चीजों को फॉलो कीजिए, क्योंकि ये जो सारी जो क्लासेस हैं, मैं बच्चों को बोलता हूं कि आप ग्रामर बहुत इतना वास्ट अपने लिए बना लेते हो जिसकी जरूरत नहीं होती है। एनडीए में ध्यान दीजिए, सबसे जरूरी ये जानना है कि भाई आपको पढ़ना क्या है, उससे जरूरी कि पढ़ना कितना है, क्योंकि आप हर एक चीज नहीं पढ़ सकते, हर एक पढ़ोगे तो पेपर रह जाएगा, आप ज्यादा कंसेप्ट में चले जाओगे। वो पढ़िए जिससे कि आपका स्कोर आए। आप जो बच्चे एनडीए की तैयारी करना चाहते हैं, बहुत सारे बच्चों का डाउट है कि भाई अब हमारे पास में टाइम कितना बचा और हम तैयारी कैसे करें और हमारे लिए क्या ये सही टाइम है या नहीं है। तो जी हाँ, मैं बताता हूं कि ये बिल्कुल परफेक्ट टाइम है, क्योंकि रिपब्लिक डे के ओकेजन पे Unacademy आपको ऑफर दे रहा है 20% ऑफ अपने सब्सक्रिप्शन पे। जी हाँ, 20% ऑफ। आज के दिन अगर आप Unacademy सब्सक्राइब करते हो, ध्यान दीजिए ऑफर है 28 जनवरी तक। रेफरल कोड अगर आप यूज करते हैं एल डब्ल्यू एस टेन, ये रेफरल कोड, तो Unacademy आपको अपने सब्सक्रिप्शन पे 20% ऑफ प्रोवाइड करता है। 20% ऑफ एक अच्छा खासा डिस्काउंट है, ठीक है। और उसके बाद मैं बताना चाहूंगा कि इसके बाद में अगर आप ये ज्वाइन करते हैं तो आप कौन से बैच में अपने आप को एनरोल करेंगे। तो जी हाँ, जो बैच आपके लिए है ये है आपका, हाँ ये तो है जो बैच आप एनरोल करेंगे, यस, ये है आपका प्रतिज्ञा बैच। ये प्रतिज्ञा बैच है जहां पे कि एल डब्ल्यू एस की डेडिकेटेड टीम आपको एनडीए की तैयारी कराएगी। आपको बस करना क्या चीज है, जाना है Unacademy के बैचेस में, आपको मिल जाएगा ये प्रतिज्ञा बैच। फटाफट जाइए, आप इसमें अपने आप को एनरोल कीजिए। अगर Unacademy सब्सक्राइब नहीं किया तो आज ही सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि सब्सक्रिप्शन पे Unacademy जो आपको प्रोवाइड कर रहा है वो कर रहा है आपको 20% ऑफ। तो उम्मीद करता हूं जानकारी आपको बिल्कुल बहुत सही लगी होगी और आप Unacademy के साथ जुड़ेंगे और मौका पाएंगे अपने एनडीए की preparation का एक बेहतरीन एजुकेटर्स के साथ। JAI HIND।